वेलकम बच्चों, आज हम एक नए लेशन के साथ क्लास एट में जिसका नाम है उपनिवेशवाद और सहर इस टॉपिक में हम क्या क्या पढ़ेंगे सबसे पहले देखेंगे उपनिवेशवाद कोलनीजम क्या है दूसरा और द्योग की करण इंडस्टिलाइजेशन क्या है तीसरा वीशहरी करण चौथा मैंचेस्टर का क्या अर्थ होता है या किस संदर्म में लिया जाता है और पांचमा है प्रेजिडेंसी सहर इस लेशन के संदर में जाने से पहले मैं नेक लेशन आपको पढ़ाया था ग्रामीड छेत्रों पर सासन और हमने देखा था कि अंग्रेजों ने या इस्ट इंडिया कमपनी ने इस्थाई बंदोबस्त महालवाडी बिवस्था और अधम से हमारे ग्रामीड जन जीवन को पूरी तरीके से अस्तविस्थ किया और आपने देखा होगा एक नील की खेती का आपकी टेस्ट बुक में उदाहन दिया गया है और अंत में क्या होता है नील भी द्रोह होता है और कृषकों को नील की खेती करने से मुक्ति मिलती है उसी प्रकार से हम इस lesson में study करेंगे कि हमारे सहरों का क्या हुआ हमारे सहर कई तरीके के हैं कोई मंदिर सहर के रूप में जैसे मदुरई कोई बंदरगा सहर के रूप में जैसे सूरत कई अध्योगिक प्रदेश या सहर के रूप में हैं उनको अंग्रेजों ने क्या किया उनके साथ कैसा बेवहार किया उसकी इस्टड़ी हम करेंगे तो हम ये देखते हैं कि अंग्रेजों ने जो हमारे सहर थे उनको क्या है बैक फुट पर रखा और जो अपने सहर बनाएं उनको उन्होंने क्या है फ्रंट फूट पर रखा सबसे पहले हम ये जानेंगे उपनिवेश स्वाद क्या है एक ऐसी विचारधारा जिसमें एक राष्ट गुलाम बनाए हुए राष्ट के प्राक्तिक संसाधन सांस्कृतिक संसाधन ये अन्य प्रकार के समस्त संसाधनों का उपयोग अपने राज्य के विकास के लिए जब करता है तो उस आइडियोलाजी उस विचारधारा को हम उपनिवेश स्वाद के नाम से जानते हैं इसके बाद और द्योगी की करण को और आते हैं और द्योगी की करण का आसे होता है जब तक उत्पादन की प्रक्रिया हाथ से चलता है तब तक हम उसे और द्योगी की करण नहीं कहते हैं जब उत्पादन की प्रक्रिया क्या है मशीनों के माध्यम से होने लगती है तो हम उसे क्या है और द्योगी की करण कहते है और 19 सेंचुरी में क्या है दुनिया के देशों में खास तरसे यूरोप में क्या होता है मसीनों द्वारा कल खानों के माध्यम से उत्पादन की प्रक्रिया सुरू हो जाती है लेकिन हमारे यहां क्या होता है कि 19 सेंचुरी में हमारे जो उद्योगिक सहर रहते हैं वे पतन की ओर जाने लगते हैं जिसके उदाहरण में हम आपको वताएंगे हमारे यहां का फेमस जो रहता है मसली पटनम रहता है सूरत रहता है सिरी रंगा पटनम रहता है ये अपने उद्योगों से निर्मित वस्तुओं के लिए जाने जाते हैं लेकिन जैसे ही क्या है East India Company की सब्ता अस्तित्तों में आती है, ये सहर क्या होते हैं, बैक फुट में जाने लगते हैं, अंग्रेज इनका क्या है, विकास नहीं करते हैं, बलकि इन ही के पैरलर क्या है, दूसरे सहरों का निर्मार करने लगते हैं, और उन शहरों में आप देखेंगे, उनमें आता है मद्राश, उनमें आता है कोलकाता, उनमें आता है आपका मुंबई या बंबई, तो ये सब, ये क्या हैं, सब पीछे जाने लगते हैं, और इसी पीछे जाने की प्रक्रिया को ही क्या है, हम वी सहरी करण कहते हैं वी सहरी करण कास है जब सरकार या कोई संस्थान बने बसाए सहरों को क्या है धीरे धीरे वहाँ से पलायन करने लगती है यानि उनका क्या है नयायोचित विकास पर ध्यान नहीं दिया जाता है तो उस प्रक्रिया को क्या है हम वी सहरी करण कहते हैं ये सहरी करण का अपोजिट है सहरी करण में क्या है सरकार किसी छेत्र विशेस में सुविधाओं का जाल बिछाती है जैसे education center research center industrialization ये सारी चीज़ें लेकिन वी सहरी करण में क्या है इनी चीजों को करमिक गत्य से क्या है महत तो ना देना, जिससे क्या है, वो सहर धीरे-धीरे पतन की ओर जाने लगता है, उस प्रक्रिया को क्या है हम वी सहरी करण के नाम से जानते हैं, फिर एक टर्म है 19 सेंचुरी में मैंचेस्टर, आप देखेंगे ये इंगलेंड के मैंचेस्टर सब्द जो है, मैंचेस्टर जो है, ये सूती कपड़ों के उतपादन के लिए 19 सेंचुरी में पूरी दुनिया में ख्याती प्राप्त रहता है, और जब कहीं भी हम कपड़े के उध्योग को तुलनात्म के स्टड़ी करते हैं, तो हम तुरंद कहते हैं, क्या ये मैंचेस्टर जैसा है, तो जब कहीं ज मैंचेस्टर सहर, जब कोई पूछता है कि एसिया का मैंचेस्टर किसको कहते हैं, तो ये ओसा का आता है, जापान का सहर है, जब कोई पूछता है कि भारत का मैंचेस्टर किसको कहते हैं, तो वो है आहम्दाबाद का, जब कोई पूछता है कि साउथ इंडिया का प्रेजिडेंसी सहर अंग्रेजों ने उन सहरों को विक्षित किया जहां पर क्या है उन्होंने प्रारमभिक चरणों में क्या है अपनी फैक्टरी इस्तापित की और उनमें क्या है सबसे पहला जो सहर होता है मद्रास रहता है दूसरा जो रहता है कोलकाता रहता है और तीसरा मुंबई रहता है और इन्ही सहरों पर कोलकाता में आप देखेंगे कि जो गवर्नर जन्रल होता है और जो मुंबई है और मद्रास है वहाँ पर गवर्नर रहते हैं और इन्ही के मा प्रेसिडेंट सब्द से बना हुआ है और इनी तीन सहरों को कलकता, मुंबई और मद्रास को इंपॉर्टेंस दिया जाता है और भारत के जो बसे सहर रहते हैं मसूली पत्नम, सूरत और श्री रंगा पत्नम ये सब क्या हैं इनको पीछे इने क्रमिक रूप से हास या भी सहरी केरन की प्रक्रिया से जोड़ दिया जाता है पैरवच्चों आज के वीडियो में इतना नेक्स्ट हम दिल्ली के संदर में स्टेडी करेंगे थैंक्यू